हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से बहुत ही हेल्दी पौष्टिक नाश्ता की रेसिपी स्पेशल चटनी के साथ। तो जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होगी। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक छोटी कटोरी बेसन। इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, फिर इसी में डालेंगे हल्दी आधा चम्मच, इसी में फिर डालेंगे धनिया पाउडर एक चम्मच और जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर दो चम्मच और फिर यहीं पे हम डालेंगे गरम मसाला पाउडर एक चम्मच और अजवाइन डालेंगे आधा चम्मच, फिर हींग डालेंगे टू पिंच और फिर यहीं पे डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट यानी कि अदरक लहसुन का पेस्ट तीन चम्मच और इसे हम मिला लेंगे। इसमें कुछ हम हरी सब्जियाँ मिलाएँगे, जैसे कॉर्न हुआ, कॉर्न डालेंगे दो बड़े चम्मच, ये उबला हुआ नहीं है, इसे कच्चा भी डाल सकते हैं। फिर यहीं पे डालेंगे कैप्सिकम, शिमला मिर्च एक बड़े चम्मच और घिसा हुआ गाजर डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच। फिर यहीं पे तीन से चार हरी मिर्ची कटी हुई और बारीक कटा हुआ प्याज दो चम्मच और फिर यहीं पे डाल रहे हैं पनीर छोटे छोटे क्यूब में कटे हुए एक कटोरी और यहाँ पे डाल रहे हैं बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और स्वाद अनुसार नमक और इसे ना एक कप पानी से डाल डाल करके अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो इसमें और भी सब्जियाँ काट के डाल सकते हैं। ये फ्रेंड्स, ये नाश्ता ना बच्चों को बहुत पसंद आता है और इस टाइप से हमारा ये बैटर जो है रहना चाहिए इस टाइप का। अब मैं यहाँ पर आटा गूँथ करके ले लिया है इस टाइप से, ना ज़्यादा गीला ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए। और इसकी ना छोटी छोटी लोई बना करके, डो बना करके उसकी हम पतली पतली रोटियाँ तैयार कर लेंगे इस टाइप से। इसको ना ज़्यादा पतला रखेंगे ना ज़्यादा मोटा रखेंगे, जैसी नॉर्मल रोटी बनती है हमारी। देखिए इस टाइप से रखेंगे। जब रोटी बन के तैयार हो जाएगी तो देखिए इसके ऊपर ये जो बैटर था ना उसे हम चारों तरफ फैला लेंगे अच्छे से। ज़्यादा मोटा लेयर नहीं लगाएँगे, इस टाइप से चारों तरफ बराबर करके फैला लेंगे और इसको इस टाइप से फोल्ड करेंगे हम। देखिए कितना आसान है, इस टाइप से फोल्ड करके ऐसे करके हम तीन चार हम बना करके तैयार कर लेंगे। देखिए इस टाइप से मैंने रोटी बना लिया है और उसके ऊपर मैं तैयार कर ले रही हूँ इस टाइप से। फ्रेंड्स, आप बच्चों को ये टिफ़िन में भी दे सकती हैं, ये बहुत ही हेल्दी होते हैं, बहुत ही पौष्टिक होते हैं बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सबके लिए। और इस टाइप का मैं स्ट्रेनर ले ली हूँ और इसके ऊपर घी लगा लेंगे या तेल लगा लेंगे, कोई भी कुकिंग ऑयल, और उसे हम चारों तरफ फैला लेंगे। और यहाँ पे मैं कढ़ाई में पानी बॉईल कर लिया है पहले से। इसके ऊपर हम इसे रख देंगे जाली वाला बर्तन और इसके ऊपर हम इसे स्टीम कर लेंगे अच्छे से करीब 10 से 15 मिनट तक। और इसके ऊपर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लगा लिया है, घी लगा लिया है। अब इसे ढक करके इसे 10 से 15 मिनट तक इसे स्टीम कर लेंगे। और यहाँ पे मैं चटनी के लिए ले लिया है चार बड़े उबले हुए टमाटर को और इसके छिलके को हटा लिया है इस टाइप से और इसे हम दरदरा पीस लेंगे या इसको मैश लेंगे। देखिए इस टाइप से। अब यहाँ पर एक पैन लेंगे और उसमें दो चम्मच सरसों का तेल मैंने डाला है, कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। फिर यहीं पे डालेंगे अदरक घिसा हुआ आधा चम्मच और एक चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ और इसे सुनहरा होने तक भून लेंगे। ये जब हल्का ब्राउन हो जाए तो इसमें डालेंगे प्याज, दो बड़े चम्मच कटा हुआ और इसे भी हम सुनहरा भून लेंगे। जब अच्छे से भून जाए तो इसमें डालेंगे काली मिर्च पाउडर एक चम्मच, फिर यहीं पे डालेंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर एक चम्मच, फिर इसमें डालेंगे चाट मसाला पाउडर दो चम्मच। इस मसाले को हल्का भून लेंगे और देखिए अच्छे से जब ये भून जाएगा, पक जाएगा तो इसमें अब हम डालेंगे टमाटर को। पिसे हुए जो हमारे टमाटर हैं, मैसे हुए जो टमाटर हैं, उसे हम पकाएंगे। इसमें मैंने एक बड़े चम्मच पानी डाला है। पानी डाल करके इसे पका लेंगे और यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे चटनी में। अब इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स आधा चम्मच और फिर इसमें डालेंगे रेड चिली सॉस एक चम्मच। इसे थोड़ा सा चटपटा स्वाद आएगा चटनी का। और फिर इसमें इसे हम पकने देंगे और इसी में हम डालें ऑर्गेनो, सीजनिंग ऑर्गेनो एक पैकेट और उसे मिला लेंगे अच्छे से। और हमारी देखिए चटनी पक चुकी है तो इसमें हम डालेंगे soya sauce, dark soya sauce मैं डाल रही हूँ एक चम्मच और इसे डाल करके हम करीब एक मिनट तक पका लेंगे। हमारी चटनी बन के तैयार है और ये ठंडा हो चुका है हमारा ये जो स्टीम से पकाई हुई, फिल की हुई रोटी और इसे हम काट लेंगे इस टाइप से। पतले पतले साइज़ में काटेंगे, ना ज़्यादा पतला रहेगा ना ज़्यादा मोटा रहेगा। देखिए इस टाइप से ये देखिए अंदर से पक चुके हैं और कितने ही स्वादिष्ट दिख रहे हैं। इसी तरह से सभी को काट लेंगे हम और फिर एक फ्राई पैन लेंगे हम, कढ़ाई लेंगे और इसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे दो बड़े चम्मच इस तेल को चारों तरफ़ फैला लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। यहीं पे मैंने सरसों दाना लिया आधा चम्मच, सूखी लाल मिर्ची दो लिया है और हींग लिया है एक पिंच, एक चुटकी और इसे डाल लेंगे। इसे सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। इसमें डालेंगे हल्दी आधा चम्मच और फिर नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। याद रखिएगा कि इसके अंदर भी नमक है तो हम कम ही नमक डालेंगे और इसे गोल्डन फ्राई करेंगे। और देखिए कितना यमी टेस्टी दिख रहा है। इसके ऊपर हम धनिया पत्ती काट काट के डाल लेंगे। आपको ऑयल ज़्यादा नहीं खाना हो तो आप बिना फ्राई किए भी खा सकते हैं और इसे गर्मा गर्म सर्व करें अपनी फैमिली के साथ। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में।